सारन जिले के बनियापुर्थाना अंतरगत पांडेयपूर गाव में हतियारों की खरिद विक्री का करता था सोनू गुप्त सूचना के आधार पर बनियापुर्थाना पुलिस ने उसे हतियारों के जखीरा के साथ गिरफतार किया है इस बात की जानकारी देते हुए सारन एसपी डाक्टर गोरो मंगला ने बताया कि पुलिस को गुप्त सूचना प्राप्थ हुई थी कि बनियापुर्थाना अंतरगत पांडेयपुर्थ निवासी सोनू कुमार हतियारों की खरिद विक्री में लिप्त है इस सूचना के आधार पर टिम बनाकर जब उसके घर छापी मारी की गई तो सूचना सही पाई गई और उस कारवारी को हतियारों के जखिरा के साथ गिरफतार किया गया जापमारी के दोरान उसके घर से एक दोनाली बंदूख, तीन देशी कट्टा, एक देशी पिस्ता, एक सचोबिस जिन्दा कार्टूस, एक चाकू, एक मुबाइल एवं एक सूटकेस जब्तकर अभ्युक्त सोनुक कुमर को गिरफतार किया गया है इस संबंद में प्राथमिके दर्ज कर पुलिस कारवाई कर रही है, सारन एस्पी ने बताया कि लोगसवा चुनाओं को देखते हुए जिला में बिसेस अभ्यान चलाया जा रहा है इस अभ्यान में आज गुप्त सूचना के आधार पर छापे मारी कर हतियारों के जखीरा को साथ बनिया पुर्थाना च्छित्र के पांडे निवासी सोनुकुमार को गिरफतार किया है जिस से पुष्टाज कर च्छित्र के अन्य अपराधियों के पहचान की जा रही है